हालो एवरिवान कैसी हो आप सब उमीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे हूँगे तो जैसी कि आप सब देख रहे हैं कि यहाँ पर गाड़ी आ चुकी है और मम्मी आ गई है यानि कि दीदी और न्यू बेबी आ चुके हैं घर में उनको होस्पिटल से डिश्चार्ज हो गएते वो तो मम्मी लेकर आ गई है इसको अंदर पहले क्योंकि बारिश का मोशम हो रहा है और नीचे आप देख भी रही है सारे में गीला हो रहा है बारिश थोड़े दिर पहले ही बंद हुई है और अब भी मोसम ऐसा ही हो रहा है तो हैं पर दीदी को लेकर आ रहे हैं भाई साब पकड़ के यानि की जेट तो फ्रेंस ही हाँ पर मिठाई भी आ गई है और छोटा सा बेबी घर में आ गया है दीदी भी आ गई है और मिठाई लिए तो खालीजे आप सब भी अभी पापा सब को मिठाई बाटते फिर रहे हैं सब को तो आप सब भी खालीजे मूँ मिठा कर लीजे तो भी पापा जा बाहर सबको मिठाई बाटने के लिए और चलिए अब दीदी को देते कुछ खाने पीने का और यहां पर शाम के ताइम साम भी नहीं खोड़े देर बार दी इन देर लों इन देर बार दी इन देर बार इस पड़ने लगे ज़िए आपको हवाज दी आ रहे होगी कि भी कि ते इसका वैलकम हुआ है घर में तो बारिष के साथ ही हुआ है तो यह एकी बारिष का तीन चाह दिन से तो इतनी हो रखे बारिष की कि मौसम साप ही नहीं हो रहा है कभी बारिष बंद हो जाती कभी आने लगते है और यहां पर पापा जा रहे है उपर च्छत पर क्योंकि पापा जाता है तो इसलिए पापा गए हुए चाता लेकर उपर जिससे की पत्ते आ रहे हुए तो उनको हटा देंगे और देखे पेड़ पोधी कितने अच्छे हो जाते हैं बारिष सोनी के बाद इन में जैसे की जान पड़ जाती है तो कितने अच्छे लग रहे हैं बेबी का वेलकम कैसे हुआ है